नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्पगत हैं कोरोना वाइरस के चलते पूरे देश में लागू लॉकडाउन के बीच बॉलिवुड एक्टर सोनुसूद ने गरीबों और मज़दूरों के लिए जो किया उसने उन्हें मसीहा बना दिया अब भारती चुनावायोग ने सोनुसूद को पंजाब विधानसवा चुनाओ के लिए स्टेट आइकॉन चुना है सोनुसूद पंजाब में चुनाओ सम्मंधी जागरुकता फैलाते नजर आएंगे भारती चुनावायोग ने उनकी नियुक्ती को लेकर सोमवार को एक पत्र जारी किया है मुख्य चुनावाधिकारी डॉक्टर एस करूना राजू ने बताया कि फिल्म अभिनेदा सोनुसूद को स्टेट आइकॉन नियुक्त करने के लिए पंजाब की तरफ से भारती चुनावायोग को एक प्रस्ताव बेजा गया था जिसको मंजूरी मिल गई है पंजाब राज्जी में सोनुसूद के साथ मिलकर लोगों में चुनाव प्रक्रिया संबंधी जागरुकता फैलाएंगे सोनु ने इस सम्मान पर खुशी जाहिर की और कहा कि वो इससे सम्मानित महसूस कर रहे हैं आपको बताते कि पंजाब राज्जी के मोगा जिले से सम्मंद रखने वाले सोनु सूद ने हिंदी, तमिल, तेलू, करनड और पंजाबी समित कई भारती भाषाओं में बनी फिल्मों में अपनी अदाकारी का लोहा मनवाया है सोनु के जरिये लोगों की मदद के लिए बहुत काम किये जा रहे हैं लोगडाउन के दौरान सोनु ने कई जगाहों पर भसे प्रवासी मजदूरों को उनके घर पहुँचाने में बहुत मदद की थी जिसके लिए उनकी काफी तारीफ भी हुई कोरोना के दौरान किये गे कामों को देखते वे सन्युक्तिराष्ट डेवलप्मेंट प्रोग्राम की तरफ से सोनु सूथ को SDG Special Humanitarian Action Award भी दिया गया इसके अलावा फिल्मों में किये गे काम के लिए भी अलग-अलग राज्य सरकारों की तरफ से उन्हें सम्मानित किया जा चुका है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए One India के साथ